हेलो साथियों, कैसे हैं आप सभी। मैं विनय तिवारी एक बार फिर आपके अपने परिवार एसएससी एग्जाम्स बाय exampur में हार्दिक स्वागत करता हूं। हम हैं exampur कलम से क्रांति। साथियों आप सभी को वेरी गुड इवनिंग। आप सभी साथी जल्दी से जुड़ जाइए, फिर हम लोग आज का जो हमारा सेशन है हम लोग उसे स्टार्ट करेंगे। सभी लोग जल्दी से जुड़ेंगे और सेशन को ज्यादा से ज्यादा शेयर करेंगे। सभी लोग जल्दी से जुड़ जाइए और जितना ज्यादा सेशन को शेयर कर सकते हैं। हाँ <laughs> राधे राधे कार्तिकेय जी, सभी लोग को राधे राधे, राम राम, सत श्री अकाल। सभी लोग जल्दी से जुड़ जाएंगे और जितना ज़्यादा आप सेशन को शेयर कर सकते हैं शेयर कर दीजिए और जितना ज़्यादा आप वीडियो को लाइक कर सकते हैं लाइक कर दीजिए। जी, जिन भी लोगों ने अभी तक सेशन को लाइक ना किया लाइक कर दें, चैनल को सब्सक्राइब कर दें, ठीक है ना। आज थोड़ा सा लेट हो गया बेटा, हाँ जी, थोड़ा सा ज़्यादा ज़्यादा थोड़ा सा ज़्यादा लेट हो गया जी। चलिए स्टार्ट करते हैं। आज का पहला प्रश्न आपकी स्क्रीन पर ये रहा, देखिए और आंसर करके बताइए क्या आंसर आएगा। सभी लोग आज का पहला प्रश्न आपकी स्क्रीन पर दे दिया गया है, सभी लोग उसको देखेंगे और सॉल्व करके बताएंगे क्या रिस्पॉन्स आएगा। चलिए सभी लोग आ जाइए जल्दी जल्दी, सेशन को शेयर कर दीजिए। सभी लोग जल्दी जल्दी जुड़ जाइए, शेयर करते जाइए जल्दी जल्दी, जितने लोग अभी तक शेयर ना कर पाए हो। और फिर हम लोग जी फटाफट शेयरिंग कर दीजिए। जी बताइए क्या रिस्पॉन्स बनेगा इस क्वेश्चन का। पहला क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर है, सभी लोग इसको सॉल्व करके बताएंगे क्या रिस्पॉन्स बनेगा। जी हर हर महादेव, प्रिंस महादेव बेटा, सिमरन, हाँ जी, निशा, शिवम, यूपी वाले सभी लोग आ जाइए। हाँ निशा यादव जी डेली होती बेटा। चलिए देखिएगा, यहां पर अगर हम लोग बात करने की कोशिश करें तो क्या हो रहा है। जैसे इधर देखो, अगर हम देखें यहाँ क्या लाना है, अठहत्तर लाना है। अठहत्तर कैसे आ सकता है, देखो अगर हम नौ का स्क्वायर कर दें तो कितना हो जाएगा, इक्यासी हो जाएगा, और उसमें से हम कितना माइनस कर दें, इक्यासी में से तीन माइनस कर देंगे तो सेवेंटी एट आ जाएगा। कितना आ जाएगा, सेवेंटी एट आ जाएगा। भैया अरे क्लास चल रही है, लाइव है, पूछ।
हाँ जी चलिए, तो ये हो जाएगा। उसके बाद देखो 19 का स्क्वायर करते तो कितना आ जाता है आपको पता ही है। हाँ जी <laughs> नहीं नहीं कुछ नहीं। <laughs> हाँ कुछ बच्चे घुसाए थे <laughs> तो बच्चों को बाहर निकालना पड़ा तो उनके निकलो निकलो जल्दी से निकलो। हाँ तो 19 का स्क्वायर करते 361 माइनस कितना कर देते बेटा, 6 कर देते तो 355 आ जाता। कितना आ जाता, 355 आ जाता। चलिए अगले क्वेश्चन पे आ जाइए जल्दी से फटाक से। हाँ आज थोड़ा सा सेशन छोटा ही रहेगा। हाँ पारदयाल तुम्हारे एक बच्चे टहलते घूमते आ गए यहाँ पर, ठीक है जी। आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपकी स्क्रीन पर देखने की कोशिश करिए और बताइए। तो देखो अगर हम लोग यहाँ पर देखने की कोशिश करें कि कौन से श्रृंखला को पूरा करें तो ए से जी यानी प्लस छह, सात छह तेरह, तेरह और छह उन्नीस, उन्नीस और छह पच्चीस, पच्चीस और छह कितना हो जाएगा इकतीस, इकतीस बोले इकतीस माइनस छब्बीस कर देंगे तो पांच आ जाएगा। कितना आ जाएगा पांच, यानी ई देखो सब में आ रहा है, सारे ऑप्शंस में ई आ रहा है। अगला देखो एफ से एल यानी छह से बारह, छह जोड़ा, बारह से अट्ठारह, अट्ठारह से चौबीस, चौबीस प्लस छह, चौबीस और प्लस छह कितना हो जाएगा तीस, तीस और छह यानी छह चार दस, यानी जे आ जाएगा, यानी अंत में जे आएगा, यानी दो ऑप्शन तो कटा लेकिन अभी भी कंफ्यूजन तो बना रहा। अब आगे देखो एल से आर, बारह से अट्ठारह, अट्ठारह से चौबीस, छह दस और छह सोलह, सोलह बोले तो पी, पी, पी यानी ये ऑप्शन है ए। कौन सा ऑप्शन है ए। जो सीरीज चल रही थी, जो सीरीज चल रही थी प्लस छह प्लस छह और प्लस छह की है, जो सीरीज चल रही थी वो क्या है प्लस छह प्लस छह प्लस छह की है, प्लस छह प्लस छह प्लस छह की है। जल्दी से बताएंगे इस क्वेश्चन का क्या आंसर आएगा फटाफट।
राम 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 बेटा। बेटा अभी अंकुर बेटा अभी तो कोई आइडिया नहीं है कि कब होगा पेपर, क्योंकि अभी कोई ऐसी डेट बताई नहीं गई है कि कब एग्जाम होगा आपका, ठीक है जी। अब आ जाओ इस मैट्रिक्स के क्वेश्चन पे, इसको देखते हैं कि क्या रिस्पॉन्स आएगा या कैसे बनेगा। तो देखिएगा ध्यान से, एस, ये एस है, ये पी है, ये ई है, ये ए है, ये के है। Speak, S P E A K, S P E A K. अब इसमें बताना है कि कौन सा स्पीक का कोड क्या होगा। तो देखो छप्पन बीस तिरालीस चार, ये किसका है? ए का, एस का। छप्पन पांच और छह एस है ना, बीस पर भी है, तिरालीस चार और तीन, चार और तीन देखो एस है, और जीरो चार, जीरो चार देखो एस, यानी चारों तरफ एस दिखाई दे रहा है, ठीक है जी। लोगो हटाओ, लोगो हटा दें, लोगो नहीं हटा रहे हैं, इधर कर दे रहे हैं। चलिए अगले क्वेश्चन पे आ जाएंगे। तो एस का हमने चेक कर लिया, दूसरा आप देखो लास्ट चेक करते हैं, अठहत्तर जीरो जीरो इकतालीस, और ये है के का, के का जीरो जीरो, देखो जीरो जीरो पे तो के है, इकतालीस पर चार और एक पर के नहीं है, जे है, इसलिए ये वाला काट दो। उसके बाद अठहत्तर पर देखो तो सात और आठ पर देखो के है, यानी अभी के से केवल एक कटा। आगे आ जाओ, बयालीस बयालीस है सत्तासी, सत्तासी पर देखो क्या ए है, एट एंड सेवन पर नहीं है, तो ये भी काट दो। अब बचा ये दो ऑप्शन, पंचानवे पर देखो क्या ई है, पंचानवे पर देखो ई है, पंचानवे पर ई है, पचपन पर ई है, पचपन पर क्यू है, यानी ये ऑप्शन काट दो, आंसर हो जाएगा बी। आंसर आ जाएगा आपका ऑप्शन नंबर बी। करवाते हैं हर बार बेटा, कराया तो है मैंने एनालॉगिया क्वेश्चन मैंने करा रखा है आप लोग को, हर बार दो तीन क्वेश्चन आते हैं पेपर में, इस बात की श्योरिटी है जी। चलिए अगले क्वेश्चन पर आ जाइए। नेक्स्ट क्वेश्चन आप लोग की स्क्रीन पर आ चुका है, सभी लोग इसको सॉल्व करके बताएंगे क्या आंसर आएगा, जल्दी से बताएंगे। बोला इसमें से कौन सा वाला अलग है, आभा अगर चमक, आभा मतलब एक तरीके से ग्लीस ग्लिस्म मतलब एक तरीके से अनुभूति कह सकते हैं, चमक, विराम, अंतराल, यानी दोनों ये समानार्थी हैं, समानार्थी, समानार्थी शब्द हैं। कैसे हैं? समानार्थी, जिनके अर्थ समान होते हैं, ठीक है। सुस्त और जीवंत ये अलग है, डल और ये, तो आपका आंसर सी हो जाएगा। क्या हो जाएगा बेटा आपका आंसर, क्या हो जाएगा? सी हो जाएगा। चलिए अगले क्वेश्चन पे आते हैं, अगले क्वेश्चन पर आ जाइए सभी लोग, अगले क्वेश्चन पर आएंगे, बताएंगे इसका क्या आंसर आएगा।
जल्दी जल्दी इस क्वेश्चन का आंसर करके बताएंगे क्या रिस्पॉन्स बनेगा। ठीक है जी, इसको बताइए तो ये किसमें मिलेगा आपको, जल्दी से बताइए सभी लोग। हम्म देखो गौर से देखो तो ये रहा हाफ कर्व और ये रहा दिस वन। समझ आया क्या बन जाएगा? ऑप्शन नंबर बी। पंद्रह क्वेश्चंस कर लेने हमें, जल्दी से करिए जी सभी लोग, जल्दी जल्दी बताइए सभी लोग क्या रिस्पॉन्स आएगा, फटाफट बताएंगे सभी लोग क्या रिस्पॉन्स बनेगा, जल्दी जल्दी बताइए सभी लोग कि क्या आंसर या क्या रिस्पॉन्स बनेगा, फटाफट बताइए इसका क्या रिस्पॉन्स आएगा। सर जी एसएससी स्टेनो कब होगा? बेटा अभी कोई डेट नहीं आई है, वेस्ट बंगाल चुनाव तक के लिए सब चीज जो है वो हटा दी गई है। चलिए, मेजर है, कर्नल है, ब्रिगेडियर है, एडमिरल है, दिए गए विकल्प में से उस शब्द का चयन कीजिए जो औरों से अलग हो, जो अलग है वो बताना है। एडमिरल क्यों? क्यों? क्योंकि ये नौसेना जी, ये किससे रिलेट करता है आपका? अगर हम लोग इसकी बात करने की कोशिश करें तो ये आर्मी से रिलेटेड है, ये तीनों तीनों चीजें आर्मी से रिलेटेड हैं और ये नेवी से रिलेटेड है। ये तीनों चीजें आर्मी से रिलेटेड हैं और ये किससे रिलेटेड हैं? नेवी से रिलेटेड है। हाँ क्या हुआ बेटा? थोड़े बहुत रिपीटेड होते हैं, सारे रिपीटेड नहीं कह सकते बेटा। चलिए अगले क्वेश्चन पर आ जाइए। नेक्स्ट क्वेश्चन आपसे कह रहा है सिटी वाई शहर वाई कॉलेजों में छात्रों के लिए वर्दी पहनना अनिवार्य बना दिया है। ओके, पहला बोला है आपसे शहर चाहता है कि कॉलेज, शहर चाहता है कि कॉलेज के छात्र अधिक अनुशासित हों। शहर का मानना है कि वर्दी अधिक अनुशासन लाएगी। क्या ऐसा है कि आपका डिसाइड कर पाएगा? तीन ही ऑप्शन दिए तो आंसर क्या हो जाएगा? थर्ड वाला। दोनों इन्फरेंस, दोनों अनुमान क्या है, सही है। देखो सीधी सी बात है, हम लोग स्कूल्स में भी ड्रेस क्यों लगाया गया था? स्कूल्स में भी ड्रेस इसीलिए लगाया गया था ताकि चीजें सॉल्व हो सके, ताकि चीजें अच्छे से हल हो सके जी, ताकि चीजें जो हैं वो अच्छे से क्या हो सके, हल हो सके, बहुत आराम से, कोई दिक्कत ना हो। अच्छा साइड लोगो प्लीज, चलो ठीक है ना। इसका मतलब इसका क्या आंसर हो जाएगा, दोनों का दोनों क्या है, सत्य है जी, ठीक है। चलिए अगले क्वेश्चन पर आ जाइए, नेक्स्ट क्वेश्चन आ जाइए आठवां। अच्छा डी ऑप्शन यहाँ आ गया है, कोई बात नहीं। अगले क्वेश्चन पर आ जाइए आठवें, जल्दी से।
जल्दी जल्दी बताएंगे सभी लोग क्या आंसर आएगा, जल्दी से देखो, बहुत जल्दी से बताइए। सर आप वीक हो गए, अच्छा जी, कौन सा नहीं समझ आया बेटा इसमें? इसमें आपका आंसर था थर्ड वाला। इसमें देखो जैसे पांच का क्यूब करके अगर हम प्लस दो कर दें, 125 और प्लस दो कर देंगे तो 127 आ जाएगा। फिर छह का क्यूब करके प्लस दो करके देखें तो 216 प्लस दो कर देंगे 218 आ जाएगा। सात का क्यूब और प्लस दो कर देंगे तो कितना आ जाएगा, थ्री फोर थ्री और प्लस दो कर देंगे कितना आ जाएगा, थ्री फोर फाइव आ जाएगा। अब पांच हो गया, छह हो गया, सात, अब आठ, आठ का क्यूब करेंगे तो कितना हो जाएगा जी, पाँच सौ बारह और प्लस दो कर देंगे तो कितना हो जाएगा, पाँच सौ चौदह। लॉजिक जो है वो प्लस दो का चल रहा है, लॉजिक जो है वो क्या चल रहा है, प्लस दो का चल रहा है। चलिए अगले क्वेश्चन पर आ जाइए, क्वेश्चन नंबर नौ। चलिए जल्दी से बताएंगे इस क्वेश्चन का क्या आंसर बनेगा। हाँ बिल्कुल बिल्कुल जी, डी के राजस्थानी बेटा एक अप्रैल से आपकी सारी क्लासेस स्टार्ट हो जाएंगी, आप लोग बिल्कुल निश्चिंत रहिए, ठीक है। इसमें बताना है वर्गों की संख्या कितनी है, कितने स्क्वायर्स हैं ये बताना है आपको। देखो सीधी सी बात है, पहले इतने को देखो तो कितने दिख रहे हैं, पांच दिख रहे हैं ना, एक दो तीन चार और एक पूरा पांच। ऐसे इसको बड़ा कर दो तो पांच और पांच कितने हो जाएंगे, दस। तो पांच और प्लस पांच दस तो ये हो ही गए। अब आपको चार और दिखाई दे रहे होंगे, हाँ दस हो गए। दस के बाद देखो, दस के बाद देखो ये रहा ग्यारह, ये रहा बारह, ये रहा तेरह, ये रहा चौदह। चौदह के बाद देखो क्या हो रहा है, चौदह के बाद एक ये बन जाएगा पंद्रह और एक ये बन जाएगा सोलह। सोलह कितने, सिक्सटीन, बिल्कुल सही जवाब आ रहा है, sixteen is the final answer. चलिए अगले क्वेश्चन पे आएंगे, क्वेश्चन नंबर दस। क्वेश्चन नंबर दस, इस क्वेश्चन का आंसर करके बताएंगे क्या रिस्पॉन्स बनेगा। इस क्वेश्चन का आंसर करके बताएंगे क्या रिस्पॉन्स बनेगा। फटाफट सभी लोग बताइए इसका क्या आंसर आएगा, सभी लोग।
जल्दी जल्दी सारे लोग का आंसर आ जाना चाहिए। और मैं देख पा रहा हूं आप लोगों ने अभी तक शेयरिंग नहीं किया है, आप लोगों ने अभी तक शेयरिंग नहीं किया है। हाँ, जैसा कि मैं यूट्यूब में देख पा रहा हूं आप लोगों ने अभी तक शेयरिंग नहीं किया है। हाँ, ये 600-700 बच्चे होने चाहिए थे, अभी तक नहीं हो पाए क्योंकि आप लोगों ने दिल खोल के शेयरिंग ही नहीं किया है। तो मैं एक बार मैं भी शेयर कर देता हूँ। हम्म, ठीक है, कर दिया। चलिए अब आप लोग और एक बार शेयरिंग मार दो दबा के, दम लगा के। तो चलिए क्लियर है सभी को। अब आ जाइए, यहां पर बोला है आपसे कि घोषणा करना, ट्रॉफी, निकास, भाषण और फोटो। तो सबसे पहले आप कोई चीज की घोषणा करते हो, अनाउंसमेंट करते हो। सबसे पहले आप किसी चीज की अनाउंसमेंट यानी घोषणा करते हो। एक किसी में नहीं है, आंसर क्या हो जाएगा? सी। किसी में है ही नहीं तो आंसर क्या हो जाएगा आपका? सी हो जाएगा। आंसर क्या हो जाएगा बेटा? सी हो जाएगा। हाँ, जब तक हम किसी चीज का अनाउंसमेंट नहीं करेंगे तो उससे रिलेटेड कोई बातें होंगी ही नहीं। खैर अनाउंसमेंट के बाद देखो फिर आपको दिख रहा है अनाउंसमेंट, फिर ट्रॉफी, ट्रॉफी के बाद फिर पिच, पिच के बाद फिर फोटो और फिर एग्जिट हो जाओगे। चलो, पालम अगर दिल्ली से रिलेटेड है, दमदम किससे रिलेटेड है? पालम अगर दिल्ली से रिलेटेड है, पालम अगर दिल्ली से रिलेटेड है जी, पालम हवाई अड्डा है ना, कहाँ पे? दिल्ली में नौसेना का। तो दमदम कहाँ पर है? हवाई अड्डा है, कहाँ पर हवाई अड्डा है? देखो पालम एयरपोर्ट है या एयरबेस है कह सकते हैं हम लोग इसका, डिफेंस का कहाँ पर है? दिल्ली में है। तो ऐसे दमदम कहाँ पर है? तो कोलकाता में है। दमदम कहाँ पर है? क्यों हो गया रीना शर्मा, कौन दंगा उंगा हो गया क्या? कोलकाता। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पे आ जाइए। क्वेश्चन नंबर 12 पे हम लोग आ चुके हैं। बहुत सही स्पीड में हम लोग, मतलब हमें लगता है हम 20 कर ले जाएंगे, फिर से फिर से हम लोग 20 कर ले जाएंगे जी। बोला है जयपुर गुलाबी पिंक सिटी क्यों कहा जाता है जयपुर? आप लोग आज मुझे कमेंट करके बताएंगे कि जयपुर को पिंक सिटी क्यों कहा जाता है। 9 बजे से बेटा मेरी जो क्लासेस चलती हैं, मेरी यूट्यूब की जो क्लासेस चलती हैं दोपहर 12 बजे, दोपहर 12 बजे कहाँ पर? एसएससी एग्जाम्स जिस चैनल पर भी आप हैं, दोपहर 2 बजे, दोपहर 2 बजे कहाँ पर? एग्जामपुर पर। और फिर दोपहर, दोपहर 3 बजे, सॉरी रात 9 बजे, रात 9 बजे कहाँ पर? एसएससी।
यस, उसी तरीके से भोपाल को क्या कहा जाता है? तो भोपाल को हीरा शहर नहीं कहा जाता है, नदियों का भी नहीं, झीलों का शहर, city of lakes, city of lakes कहा जाता है। क्या कहा जाता है? झीलों का शहर, सिटी ऑफ लेक्स कहा जाता है। चलिए अगले क्वेश्चन पर आ जाइए। ये लिखा हुआ है, जल्दी से देखिए। नौ अगर सात सौ उनतीस से रिलेटेड है जी, नौ अगर सात सौ उनतीस से रिलेटेड है तो आपको बताना है क्या आंसर आएगा, जल्दी से बताइए। स्काई पिंक होता है, एडमिट कब? अच्छा अभी नहीं पता, वहां का स्काई ब्लू है। <laughs> कुटाई होगी मिस्टर सूर्या। इधर देखो, नौ का अगर हम क्यूब कर दे कितना हो जाएगा? सात सौ उनतीस हो जाएगा। ऐसे बारह का क्यूब क्या हो जाएगा? तो I think one seven two three, one seven क्या हो जाएगा? Two three. सर लक्ष्य बैच में पढ़ा दो। क्यों, क्या हो गया बेटा? लक्ष्य बैच में क्या दिक्कत हो गई जी? चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर आ चुका है, जल्दी से बताएंगे इस क्वेश्चन का क्या आंसर आएगा। अच्छा, वहां की लड़कियां गुलाबी होती हैं इसलिए। चलिए अगले क्वेश्चन पर आ जाइए, जल्दी से बताएंगे इस क्वेश्चन का क्या आंसर आएगा जी। और वे सत्रह सौ बिल्कुल सही था। Alka Kumari, Sanjana, Savita, Sanjeet, Rinki, Gautam, Sanket, one man army, Lakshya batch में पढ़ा दो सर प्लीज। नितिन पांडे सर चले गए हैं। अच्छा अच्छा, ओके ओके, ठीक है ठीक है। चलिए इसको देखते हैं यहाँ पर। तो देखो अड़तालीस का मतलब अगर हम फोर इंटू एट कर दें तो आठ चौके कितना हो जाएगा? बत्तीस हो जाएगा। ऐसे सात अठहत्तर का मतलब सात इंटू अगर हम आठ कर दें तो आठ सत्ते कितना हो जाएगा? छप्पन हो जाएगा। आठ सत्ते कितना हो जाएगा? छप्पन हो जाएगा। तो इस तरीके से आपका आंसर बन जाएगा। चलिए पंद्रह नंबर क्वेश्चन पर आ जाइए जल्दी से। तो पंद्रह नंबर क्वेश्चन पे आ जाएंगे आप सभी लोग और बताएंगे इसका क्या आंसर आएगा। बेटा एक अप्रैल से, एक अप्रैल से आपके महारथी बैच और स्टेनो दोनों की क्लासेस स्टार्ट हो जाएंगी। एक अप्रैल से दोनों की क्लासेस क्या हो जाएंगी? स्टार्ट हो जाएंगी जी। देखो ये क्वेश्चन बहुत अच्छा है, इस क्वेश्चन का मैं देखना चाहूंगा कितने लोग लॉजिक निकाल पाते हैं, मुझे इसका लॉजिक चाहिए। कौन लॉजिक कमेंट कर सकता है बताएगा। प्रिंस सर बेटा क्लास अभी तो नहीं लेना शायद। हाँ चलो देखते हैं, कोई बता सकता है इसका? देखो बेटा इस क्वेश्चन का लॉजिक ही डिफरेंट है। बीच के दो अक्षर उठाओ, तेरह और प्लस एक कितना हो गया चौदह। बीच के दो अक्षर उठाओ, तीन, देखो एक दो तीन चार पाँच छः सात है, तो सात का मतलब ये है ओ टी। यहाँ देखो एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ था, तो आठ में तो चलो दो समझ में आया था। अब फ्लोटिंग में बीच में कितने हो जाएंगे दो जी, ए और लगा दो, फ्लोटिंग है ना, F L O A T I N G, floating कर लो। स्पेलिंग में थोड़ी सी मिस्टेक हो गई है मुझे लग रहा है। फ्लोटिंग स्पेलिंग ये होती है, फ्लोटिंग की स्पेलिंग ये होती है आपकी फ्लोटिंग। अब बीच का दो लेंगे तो ए टी, यानी एक प्लस बीस बराबर इक्कीस। अच्छा क्वेश्चन था ये, और क्वेश्चन गलत भी था इसलिए, हाँ इसीलिए गलत भी था। चलिए इसको बताइए, सोलह नंबर आ गया, जल्दी से अगले क्वेश्चन पर आ जाइए। इस क्वेश्चन का आंसर करके बताएंगे क्या रिस्पॉन्स बनेगा, जल्दी से बताइए सभी लोग कि क्या आएगा, जल्दी से फटाफट बताइए। तो ये अच्छा क्वेश्चन है। देखो V E L O C I T Y F V P L Y R H C. देखो उनके स्वागत के लिए जयपुर शहर में पिंक कलर किया, अच्छा चलो देखो यहां पर देखो V का अपोजिट क्या होता है E, V का अपोजिट क्या होता है E, और प्लस वन कर दिया तो F, E का अपोजिट V, O का अपोजिट L, I का R, यानी वॉवेल का क्या लिया है अपोजिट लिया है, और कॉन्सोनेंट में अपोजिट लेके प्लस वन कर दिया है, कॉन्सोनेंट में अपोजिट लेकर प्लस वन कर दिया है, बस यही काम था आपका। तो L का अपोजिट P बोला है, B, C का अपोजिट क्या होता है X plus वन, ऐसे L का अपोजिट O plus one, ऐसे T का अपोजिट क्या होता है G, G plus one, ऐसे Y का अपोजिट B plus one. तो ऐसे यहाँ देखो, हाँ A double C E L E R A T I O N acceleration.
ए का अपोजिट क्या हो जाएगा, जेड, ई का अपोजिट वी, ई का अपोजिट वी, ए का जेड, आई का आर, ओ का एल, एन का अपोजिट एम प्लस वन, टी का opposite G plus one, H, R का, आर का अपोजिट आई, फिर जे, एल का ओ के बाद पी, सी के बाद वाई, सी का एक्स, एक्स वाई और Y, Z double Y V P V, Z double Y V P V, इसमें भी नहीं है, Z double Y V P V, Z double Y ये भी कट गया। उसके बाद क्या है, जे, ये लो। अच्छा क्वेश्चन था, ऑप्शन नंबर बी इसका आंसर सही है। चलिए क्वेश्चन नंबर 17 आज इतना ही रखते हैं बेटा जी। अभी एक इवेंट होना है एग्जामपुर के यूट्यूब चैनल पे, ठीक है। एग्जामपुर जो है, एग्जामपुर के मेन चैनल पे एक आपके लिए छोटा सा नोटिस है, उसको सुनने के लिए आप लोग तुरंत जो है एग्जामपुर के मेन यूट्यूब चैनल पर आ जाइए, हम लोग वहां मुलाकात करते हैं। इस क्वेश्चन का आंसर आप लोग मुझे कमेंट बॉक्स में कर दीजिएगा। हम लोग थोड़ा लेट थे लेकिन हम लोगों ने देखो अच्छे से कर लिया है कवर अप। और जितने भी लोग लखनऊ के आसपास के हैं वो मुझसे मिलने आ सकते हैं और यहाँ पे क्लासेस कर सकते हैं एग्जामपुर के लखनऊ ऑफलाइन सेंटर पे। तब तक के लिए मस्त रहिए, खुश रहिए, मुस्कुराते रहिए। जय हिंद, जय भारत, जय एग्जामपुर, कर विजय एग्जामपुर। Thank you.